करते हैं आपकी worksheet नंबर 18। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम, सब्जेक्ट, अपने टीचर का नाम सब आप लोग लिख लेंगे। आज हम पढ़ेंगे धातु और अधातु के बारे में। पिछली वर्कशीट्स में हमने दो तीन वर्कशीट्स में धातु और अधातुओं के बारे में काफ़ी जानकारी हासिल की। आज हम इसके आगे पढ़ने की कोशिश करेंगे। देखिए आज हमें क्या बताया जाएगा। फिलहाल मैं इस वाली वर्कशीट में आपको सिर्फ और सिर्फ आंसर बताने वाली हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आपको पूरे डिटेल से समझाया जाए तो आप उसके लिए हमारी दूसरी वर्कशीट को देख सकते हैं। दोनों वर्कशीट अपलोड की जा चुकी है, साथ में आपके प्लेलिस्ट में भी ऐड है। अगर आप चाहते हैं आपको सारी वर्कशीट्स टाइम पे और उसके साथ मिले तो आप लोग आसानी से मिले तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लेलिस्ट का इस्तेमाल करना ना भूलें। चलिए तो शुरू करते हैं, पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। आपका पहला क्वेश्चन दिया, पहले लिखा है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए और पहला क्वेश्चन दिया है कि इन्हीं चार धातु और अधातुओं के नाम तथा उनके उपयोग लिखिए। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो अब आप यहाँ से इसका आंसर लिख सकते हैं कि देखिए ये सोना और चांदी दो धातु हो गए, आप इनको लिखेंगे कि ये जो है आभूषण के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक इसी तरह से आप यहाँ एल्युमिनियम और लोहा को लिख देंगे कि ये किसके लिए, छत बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरह से आपके चार धातुओं के नाम हो गए और चारों का इस्तेमाल भी हो गया। ठीक, अगर चाहे तो आप इनमें से और भी किसी धातु का और उसका इस्तेमाल लिख सकते हैं। अब हम आते हैं अधातुओं पे। ठीक, तो अब आप अधातु में से यहाँ पे लिख सकते हैं कि कार्बन जो एक अधातु है वो पेंसिल वगैरह के लिए इस्तेमाल किया जाता है, एक हो गया। फिर आप यहाँ फॉस्फोरस को लिख देंगे किस तरह से माचिस पटाखे वगैरह बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिर आप सल्फर को लिख देंगे किस तरह से दवा वगैरह बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिर आप यहाँ पे लिख देंगे नाइट्रोजन को कैसे उर्वरक और कीटनाशक दवाइयों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, तो इस तरह से चार आप यहाँ से कोई भी लिख सकते हैं आसानी से। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आपको यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, खाना पकाने के बर्तन धातुओं के क्यों बने होते हैं। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि क्यों बने होते हैं। तो यहाँ से लिखेंगे कि धातु ऊष्मा की सुचालक होती है, यानी कि धातु जो है वो ऊष्मा की भी सुचालक होती है। ठीक है, तो इसीलिए क्या होता है कि उनका उपयोग खाना पकाने वाले बर्तनों के लिए किया जाता है। और इसमें जो उपयोग किया जाता है कौन से धातुओं का उपयोग किया जाता है, लोहा और एल्युमिनियम का। तो आप लिख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आप अगला क्वेश्चन यहाँ से पढ़ेंगे। देखिए लिखा है पटाखे जलाना हानिकारक क्यों होता है, यानी हम जब पटाखों को जलाते हैं तो वो हानिकारक किस वजह से है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। अब आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं, पटाखा एक छोटा सा विस्फोटक उपकरण है, यानी कि है तो छोटा सा लेकिन फटता तो वो भी है, जिससे जब जलाया जाता है तो रंगीन चिंगारियों के साथ साथ तेज आवाज़ें भी आती हैं। और ये कहीं हानिकारक रसायनों के द्वारा बनाया जाता है, इसीलिए इसे जलाने पर जो है हानिकारक गैसें निकलती है और वो वायुमंडल में जाके घुल जाती है, यानी हमारे एटमॉस्फेयर में जाके मिल जाती है, जिसकी वजह से हमारा एटमॉस्फेयर गंदा होने लगता है, है ना। तो देखिए इसके कारण ये लिखा है ना सुदूषण में जुड़ जाती है, यानी कि ये सारी जो हमारे एटमॉस्फेयर को है क्या कर देती है, गंदा कर देती है। इसीलिए पटाखे जलाना हमारे लिए हानिकारक है, इसके अंदर से हानिकारक गैसें निकलती है जो कि हम सबको नुकसान करने में सहायक है। ठीक है, चलिए तो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आपका यहाँ अगला क्वेश्चन दिया गया है कि थर्मोमीटर का क्या कार्य है, बताइए, यानी थर्मोमीटर क्या करता है, थर्मोमीटर का क्या यूज़ है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि थर्मोमीटर को हम कैसे यूज़ करते हैं।
अब आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, थर्मोमीटर एक उपकरण है जिसका उपयोग तापमान को मापने के लिए किया जाता है। यानी थर्मोमीटर का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? तापमान को मापने के लिए। तो आप इस तरह से लिख सकते हैं आसानी से। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आपका अगला क्वेश्चन यहाँ लिखा है, चोट पर लगाने वाली दवा में किस अधातु का उपयोग किया जाता है? यानी वो दवाइयाँ जो मतलब एंटीबायोटिक होती हैं उसके लिए कौन सी नॉन मेटल का इस्तेमाल किया जाता है, अधातु का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो आप इसका आंसर यहाँ लिखेंगे कि आयोडीन का उपयोग किया जाता है घाव के उपचार के लिए जो दवाई बनती है उसमें, ठीक। तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं। तो आज की worksheet को हम लोग यही खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.